Parmatma Aur Uski Rachna. तुलसी साहिब ने अपनी वाणी में सृष्टि से पहले की अवस्था, परम पुरुष प्रभु के निज धाम, सार शब्द, सृष्टि की रचना करने की प्रक्रिया, त्रिलोकी तक की नाशवान माया की रचना और उसके ऊपर की परम चेतन अविनाशी रचना, सृष्टि के नाश यानी प्रलय होने की प्रक्रिया, काल, ब्रह्म, मन, माया, तीन गुणों, पांच तत्वों, पच्चीस प्रकृतियों, प्राणों, तीन देवताओं, दस अवतारों आदि के विषय में विस्तार पूर्वक समझाया है। इसके साथ ही उन्होंने जीवों की रचना से पूर्व की उनकी अवस्था, उनके रचना में आने और रचना के साथ बंधे रहने के कारण रचना से मुक्त होकर निजघर वापस जाने की विधि आदि अनेक सूक्ष्म पारमार्थिक विषयों पर प्रकाश डाला है। परमात्मा का अनादि स्वरूप। तुलसी साहब फरमाते हैं, कहें तुलसी सुन अगम संदेसा, आदि अंत दरसाऊं देसा। प्रथम रहे एक पुरुष अनामा, चौथे पद के पार ठिकाना। जब नहीं रहे गगन आकासा, चंदा सूरज नहीं परकासा। धरती अगिन न पवन निवासा, पानी जगत रहे नहीं बासा। पिंड ब्रह्मंड लोक नहीं होई, और अलोक विधि नहीं सोई। चौथा पद रचना नहीं ठानी, ताके आगे पुरुष अनामी। तासु लहर सत साहिब भयेउ, सत नाम संतन ने कहेउ। आप समझाते हैं कि जब कुछ भी नहीं था, तब वह आदि पुरुष जो रंग, रूप, नाम, स्थान से परे है, कायम था। उस समय आकाश, चांद, सूर्य, धरती, पानी, पिंड, ब्रह्मांड, लोक, अलोक कुछ भी नहीं था। उस समय चौथे लोक अर्थात सचखंड का भी कोई अस्तित्व नहीं था। उस अनादि पुरुष से शक्ति की एक लहर उठी, जिसे संतों ने सतनाम या सत शब्द कहा है। शब्द की उस लहर से सतलोक अस्तित्व में आया, जो सतपुरुष का निज धाम है। तुलसी साहिब फरमाते हैं, चौथे पद सत साहब बासा, उनके अंश ब्रह्म पर कासा। शब्द ब्रह्म परमात्म गाया, सो वही सतपुरुष से आया। वही मालिक सतपुरुष कहाई, तिनसे आदि ब्रह्म की आई। सतपुरुष के पार ठिकाना, वहां से है अद्भुत अस्थाना। जिनको कोई संत पहचाना, अगम निगम से अंत ठिकाना।
आप कहते हैं कि महासुन्न के आगे चौथा लोक है, जिसके मालिक को सच्चा साहिब, सतपुरुष या कुल मालिक कहा जाता है। आदि ब्रह्म उसी का अंश है। शब्द ब्रह्म को परमात्मा भी कहा जाता है, जो सतपुरुष का अंश है। सतपुरुष से आगे अगम मंडल का भेद केवल पूर्ण संतों ने खोला है। आप जी फरमाते हैं, जब पिंड न अंड नहीं ब्रह्मंड, सो कहे नवखंड बने न बिसाऊं। जबै सतपुरुष रहे सुख धाम, सो वा मैं बसे सतलोक कहायो। अनामी पुरुष से सतपुरुष प्रकट हुए, जिनका सतलोक में निवास है। शेष संपूर्ण निचली रचना सतपुरुष द्वारा ही रची गई है। रचना। तुलसी साहब ने परमात्मा द्वारा की गई रचना का भेद इस प्रकार प्रकट किया है। आप जी फरमाते हैं, धुंधुकार रहे सुन माही, कई जुग ऐसे बीत सिराई। उठी एक सुन माहे धधकारा, कड़का कुंभ पुरुष अधिकारा। शब्द विदेह लोक बिन काया, जब नहीं हते निरंजन माया। कुरम सेस नहीं अंड अकारा, जब का भाखी सुनाऊं सारा। अनेक युगों तक शून्य में सर्वत्र धुंधुकार था। उस समय शब्द भी विदेह था। निरंजन यानी काल तथा माया का कोई अस्तित्व नहीं था और न ही कूर्म तथा शेषनाग इत्यादि थे। तब शब्द की घनघोर गर्जन उत्पन्न हुई। आप फरमाते हैं, शब्द तेज से भयो आकाशा, जस मेघा बादल में बासा। जिस प्रकार बादलों में से वर्षा होती है, उसी प्रकार शब्द में से आकाश प्रकट हुआ। वे आगे फरमाते हैं, प्रथम पुरुष विदेह बिन काया, जासे भई निरंजन माया। माया पांच तत् उपजाया, यों रची अस बैराट बनाया। सबसे पहले निराकार आदि पुरुष था। उसने निरंजन और माया दोनों की रचना की। फिर माया ने पांच तत्वों और संपूर्ण त्रिलोकी की रचना कर दी। आप फरमाते हैं, सत्य पुरुष सतनाम कहाई, वह अनाम गति संतन पाई। सत्य नाम से निर्गुण आया, यह सब भेद संत बतलाया। पांच नाम निर्गुण के जाना, निर्गुण निराकार निर्बाना। और निरंजन है धर्म राई, ऐसे पांच नाम गति गाई। सोई ब्रह्म परचंड कहाई, ताको जपै जगत मन लाई। दस अवतार ब्रह्म कर होई, ताको कहिए निर्गुण सोई। तिन पुनि रचा पिंड ब्रह्मंडा, सात दीप पृथ्वी नौ खंडा। सब जग ब्रह्म ब्रह्म करे गाई, आदि अंत की राह न पाई।
सतनाम या सतपुरुष में से ज्योत निरंजन यानी निर्गुण उत्पन्न हुआ, जिसे काल, निराकार, धर्मराज या ब्रह्म भी कहा जाता है। पिंड, ब्रह्मांड, सात दीप, नौ खंड, तीन देवता तथा दस अवतार, ये सब उसकी रचना है। दुनिया के सभी लोग उनकी पूजा भक्ति में लगे हुए हैं। सतलोक के स्वामी सतपुरुष या सतनाम की भक्ति की ओर किसी का ध्यान ही नहीं है। उसका भेद केवल पूर्ण संतों ने ही खोला है। तुलसी साहब की वाणी में सतलोक से नीचे की रचना को तीन भागों में विभाजित किया गया है, पिंड, अंड और ब्रह्मांड। पिंड के छह चक्र हैं, गुदा चक्र, इंद्रिय चक्र, नाभि चक्र, हृदय चक्र, कंठ चक्र और आँखों से ऊपर आज्ञा चक्र यानी तीसरा तिल। आँखों से ऊपर सहस्रदल कमल तक की रचना को अंड कहा गया है। इससे ऊपर त्रिकुटी और पार ब्रह्म या सुन्न तक की रचना को ब्रह्मांड कहा गया है। पार ब्रह्म में शब्द प्रधान है और माया का प्रभाव न के बराबर है, परंतु यह लोक भी नाशवान है। ब्रह्मांड तक की रचना कृत्रिम है। सतलोक अकृत्रिम है, स्वयं सृजित है। ब्रह्मांड तक की रचना जन्म मरण के चक्कर में है। ओम शब्द काल को जानो, सुन में शब्द पुरुष पहचानो। त्रिकुटी या ब्रह्मंडल तक का शब्द ओंकार कहलाता है और यह काल की सीमा में है। सतलोक या चौथा पद अमर अविनाशी है। तुलसी साहब समझाते हैं, सुन्न नाश होकर महासुन्न में समाता है। महासुन्न नाश होकर सतलोक में, जहाँ सत साहिब रहता है, यहाँ प्रलय और महाप्रलय की गम्यता नहीं। सतलोक परम पुरुष का निज धाम है। नीचे की रचना का हिस्सा बनने से पहले सब जीव सतलोक के निवासी थे, इसलिए उनका निज धाम भी सतलोक ही है। जीवात्मा शरीर रूपी पिंजरे में कैद और मन इंद्रियों से बंधी हुई आत्मा ही जीवात्मा कहलाती है। जीव का वास्तविक अस्तित्व शरीर या मन इंद्रियाँ नहीं, आत्मा है। जड़ मन इंद्रियाँ तो चेतन आत्मा के कार्यशील होने का यंत्र मात्र है। तुलसी साहब फरमाते हैं, सुन हृदय कहें तुलसी दासा, आत्म सब में ब्रह्म निवासा, आत्म नाद आदि से आई, सिंध बुंद तन रह्यो समाई।
तुलसी साहब कहते हैं कि आत्मा उस आदि पुरुष, आदि शब्द यानी नाम में से प्रकट हुई है। यह शब्द रूपी समुद्र की बूंद है। बूंद और समुद्र दोनों मनुष्य देह में विराजमान हैं। आपका अभिप्राय है कि आत्मा को परम पुरुष या सार शब्द का अंश कहना विरोधी बात नहीं है, लेकिन यह चेतन होते हुए भी मन इंद्रियों के साथ बंधी होने के कारण इस माया रूपी जगत का हिस्सा बन गई है। चेतन अंश आत्मा सोई, दस नौ वार धार चल आई, चेतन जड़ यों गांठ बंधाई। आत्मा चेतन है, शरीर जड़ है। जब आत्मा आँखों से ऊपर दसवें द्वार से शरीर के नौ द्वारों, दो आँखें, दो कान, दो नासिकाएँ, मुँह और मलमूत्र के दो स्थानों में उतर आई तो जड़ चेतन की गांठ बंध गई। निराकार आकार समाया, इच्छा रूप भई यक माया। निराकार आत्मा साकार शरीर के साथ बंध गई और इसके अंदर माया के प्रभाव से इच्छाएँ उत्पन्न हो गईं। तुलसी साहिब ने जीवात्मा की स्थिति स्पष्ट करते हुए उसके बंधन का कारण भी बताया है। चौथे महल पुरुष एक स्वामी, जीव अंश वही अंतर जामी। उनकी अंश जीव जग आया, करता पाँच तत्व में लाया। आप आगे फरमाते हैं, सब जीव सौंपे पुरुष यही दीन्हा, तीन लोक का मालिक कीन्हा। आप जी आगे फरमाते हैं, सत पुरुष सोई सतगुरु गाया, जीव अंश सब वहाँ से आया। तीन लोक निर्गुण का घाटा, उन सब रोकी जीव की बाटा। चौथे लोक में निवास कर रहा आदि पुरुष या सतपुरुष संपूर्ण सृष्टि का मालिक है और जीव उसका अंश है। सतपुरुष ने काल को त्रिकुटी तक की रचना का स्वामी बना दिया और जीवों को भी उसके हवाले कर दिया। काल या ब्रह्म ने जीवों को पाँच तत्वों की देह में कैद कर दिया। तभी से निर्गुण निरंजन काल या ब्रह्म ने जीवों का मार्ग रोका हुआ है ताकि वे इस माया रूपी रचना से बाहर न चले जाएँ। प्रियलाल के साथ हुए संवाद में तुलसी साहब कहते हैं, प्रथमह जीव पुरुष से आया, निर्मल ज्ञान संग सम लाया। आप जी आगे फरमाते हैं, पुरुष पास जीव निर्मल आवा, जुग निर्मल जीव निर्मल गावा। धोवन बेद बाख कस भाई, जब उजला उजले की राही।
जब जीव सत्पुरुष से बिछड़कर संसार में आया तो यह पूरी तरह निर्मल और पूर्ण ज्ञानी था। फिर इसे निर्मल करने के लिए क्यों कहा गया है? जो पहले ही निर्मल है, उसे और निर्मल करने की क्या आवश्यकता थी? इसी शंका का समाधान करते हुए तुलसी साहब फरमाते हैं, अंश आदि से निर्मल आया, ज्यों धोए कपड़े की छाया। निर्मल रहे जग रहन न पावे, मल के संग सहज उर्झावे। आप जी आगे समझाते हैं, मैला रहे जगत भौ भावे, उजला रहे तो घर को जावे। मैला रहे खान में आवे, यही कारण किया वेद उपावे। तुलसी साहब आगे फरमाते हैं, तीर्थ व्रत और चारों धामा, जप तप इष्ट नेम बहु कामा। ये सब पाप पुण्य बतलावा, यह विधि मैला वेद करावा। कर्म धर्म सब जीव फंदाई, उजले घर की राह भुलाई। घर की राह का धोखा दीना, करे कर्म फिर भयो मलीना। आदि अंत घर सुधि नहीं पावे, कर्म कर्म विधि वेद बतावे। प्रभु से बिछड़कर रचना का हिस्सा बना जीव शुरू से साफ वस्त्र की तरह निर्मल था। निर्मल जीव कर्मों के बिना इस संसार में रह नहीं सकता था, इसलिए स्वाभाविक रूप से वह कर्मों की मैल से मैला होता गया। जब पूर्ण ज्ञानी और निहकर्मी जीव को कर्मों की मैल लग जाती है तो वह चार खानियों और चौरासी लाख योनियों में फंस जाता है। पुजारी वर्ग जीव को पुण्य करने का उपदेश देते हैं। वे उसे तीर्थ, व्रत, जप तप, अनेक इष्टों की पूजा इत्यादि धर्म कर्म करने की प्रेरणा देते हैं, जिनके परिणाम स्वरूप जीव कर्मों के फल से बंध जाता है। इसीलिए जीव निर्मल रहने के बजाय कर्म और फल की मैल से अधिक मलिन हो जाता है। तत्वों के आधार पर जीवों की श्रेणियाँ। पूर्ण संतों ने चौरासी लाख योनियों को चार खानियों, अंडज, जरायुज, स्वेदज, उद्भिज में विभाजित किया है। इसी प्रकार तत्वों के आधार पर चौरासी लाख जीवों को पाँच श्रेणियों में विभाजित किया जाता है। इसके बारे में तुलसी साहब लिखते हैं, हृदय नरतत पाँच कहाई, पिंडज पशु चार के माही, तीन तत अंडज तन पावे, दो तत उष्मज खान कहावे, अस्थाबर तत एक रहाई, यों ततहीन गुणन के माही।
पाँच तत्व हैं, पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु और आकाश। मनुष्य यानी नर में पाँचों तत्व पूर्ण मात्रा में मौजूद होते हैं, इसीलिए इसे पाँच तत्वों का पुतला भी कहा जाता है। पशुओं यानी पिंडज में पृथ्वी, जल, अग्नि और वायु चार तत्व प्रधान होते हैं और आकाश यानी अस्थावर, जिसे बुद्धि या विवेक का जन्म होता है, नाम मात्र होता है। पक्षियों यानी अंडज में तीन तत्व प्रधान होते हैं। कीट पतंगों यानी उष्मज में दो तत्व प्रधान होते हैं। वनस्पति तथा पेड़ पौधों में केवल जल तत्व प्रधान होता है। सार तत्व का ज्ञान न होने के कारण जीव तीन गुणों और पाँच तत्वों के दायरे में भटकता रहता है। बुद्धि या विवेक को जन्म देने वाला तत्व आकाश केवल मनुष्य में विद्यमान होता है, जिसके कारण मनुष्य में सही गलत की पहचान करने की योग्यता होती है। इसीलिए तुलसी साहब कहते हैं कि प्रभु की भक्ति द्वारा प्रभु का रूप बनने का गुण केवल मनुष्य में ही है, परंतु जब वह विवेक से इस गुण का विकास नहीं कर पाता तो उसे निचली योनि में भी जाना पड़ता है। तुलसी साहब कहते हैं, प्रथम नर बैराट बनाया, तीन लोक यही उदर समाया, प्रभुता आप आपनी भूला, क्रिया कर्म करे तज मूला, कर्म कलंदर ने भटकाया, पिंडज चार तत्व में आया। तुलसी साहब कहते हैं कि संपूर्ण त्रिलोकी मनुष्य के अंदर है, यही नहीं प्रभु भी इसके अंदर है। दुख की बात तो यह है कि मनुष्य अपनी असली ताकत भूलकर और अपने मूल यानी परमात्मा को बिसार कर कर्म जाल में फंस जाता है, जिस कारण यह पशुओं की योनि में तथा इसी प्रकार फिर पक्षियों, कीट पतंगों और पेड़ पौधों इत्यादि की निचली योनियों में जन्म लेता है। देवता और अवतार। तुलसी साहिब ने अपनी वाणी के अनेक प्रसंगों में इस तथ्य पर प्रकाश डाला है कि देवी देवता और अवतार रचना का हिस्सा हैं, परंतु ये सब भोग योनियाँ हैं। इनकी पूजा भक्ति को मुक्ति का साधन नहीं माना जा सकता, बल्कि इनकी भक्ति जीव को रचना के साथ बाँध कर रखती है। अवतार संसार का सुधार करने और दुष्टों का विनाश करने के लिए आते हैं, परंतु ये सब काल के अधीन हैं। दस अवतार निरंजन धरिया, सो काल बस भौ में परिया।
सतपुरुष की भक्ति के बिना कोई भी जीव चौरासी से मुक्ति हासिल नहीं कर सकता। ऐसा केवल पूर्ण संत सतगुरु ही करते हैं। तुलसी साहब फरमाते हैं, मन है पूरा दूत, मूत से रचना ठानी, भाव आत्माओं से। भ्रम कियो बनाई, रजोगुण ताको जानी। तम संकर सत बिस्नु, तीन मन ही उपजाया। अरे हारे तुलसी, मन आया गुण माहे, ताहे सरगुण करि गाया। ब्रह्मांडी मन अपने मालिक काल का आज्ञाकारी सेवक है। उसने अपने मालिक के हुक्म से त्रिलोकी की रचना की और उसके पश्चात तीन गुणों का सृजन किया। आप समझाते हैं कि ब्रह्मा, विष्णु और शिव तीन गुणों के प्रतीक हैं। ब्रह्मा रजोगुण का, विष्णु सतोगुण का और शिव तमोगुण का। मन और तीनों देवता भी तीनों गुणों की सीमा में हैं। तुलसी साहब फरमाते हैं, शिव सनकादि आदि मुनि नारद, सारद शेष कुरंग, व्यास दत्त सुखदेव दीवाने, पावत फिर फिर अंग, श्रृंगी रिख परासर मारे, कीन कामने तंग, ऋषि मुनि सब क्रोध कुबुद्धि, भयो तपस्या भंग, ब्रह्मा विष्णु दसों अवतारा, खुल खुल नच्यो अपंग, और जगत जीव कहूँ लग बरनु, आसा रंग तरंग। जग में जम फाग रचोरी, होरी हर मार मचोरी। ब्रह्मा बिसुन कृष्ण शिव नारद, सुखदेव व्यास नचोरी। ऋषि मुनि सहित दसों अवतारी, भारी काछ कछोरी। इष्ट तप जोग जचोरी। आप कहते हैं बड़े बड़े ऋषि मुनियों को भी काल अनेक प्रकार से अपने इशारों पर नचा रहा है। ऋषियों और मुनियों ने सैकड़ों वर्ष तपस्या की, परंतु वे भी काम, क्रोध, अहंकार आदि से ऊपर नहीं उठ सके। काल संसार में मृत्यु की होली खेल रहा है। बड़े बड़े ऋषि मुनि, ब्रह्मा, विष्णु और शिवजी जैसे देवता और दस अवतार काल द्वारा रचित प्रबल आशा तृष्णा और आवागमन के जाल में बंधे हुए यह खेल खेल रहे हैं। जम बड़ जबर कराल, चाल कोई लखे न भाई, जब कर बांधे हाथ, संत बिन कौन छुड़ाई। बड़े कहें भगवान, ताही को मार गिराया, अरे हारे तुलसी, राम कृष्ण अवतार, दसों नहीं बचने पाया।
काल इतना भयानक और बलवान है कि उसकी चाल को कोई नहीं जान पाता। काल ने उनको भी मार दिया जिन्हें लोग भगवान कहते थे। तुलसी साहब कहते हैं कि राम, कृष्ण आदि दसों अवतार भी काल से बच नहीं पाए। काल के जाल में बंधे जीव को संतों के बिना कोई भी छुटकारा नहीं दिला सकता। तुलसी साहब ने अपनी वाणी में अनेक स्थानों पर ग्रंथ शास्त्रों, अवतारों आदि का खंडन किया है, जिस कारण लोग उन्हें शास्त्रों की निंदा करने वाले समझने लगे। परंतु यह लोगों की नासमझी है। तुलसी साहब की वाणी के अर्थ पर ध्यान देने से स्पष्ट हो जाता है कि उन्होंने किसी मत को झूठा नहीं कहा, बल्कि उन्होंने हर एक की सीमा का विस्तार पूर्वक उल्लेख किया है। उनका वास्तविक उद्देश्य यह समझाना है कि नीचे के लोगों के धनियों की भक्ति करने में मेहनत तो उतनी ही करनी पड़ेगी, परंतु पूरा लाभ प्राप्त नहीं होगा। दूसरे शब्दों में, भक्त का कार्य अधूरा रह जाएगा और उसे आवागमन से मुक्ति नहीं मिलेगी। वह आवागमन के चक्कर से बंधा रहेगा, क्योंकि सतलोक से निचले सब लोक या मंडल, चाहे कितने ही सूक्ष्म क्यों न हो, माया के ही घेरे में है।